मध्य प्रदेश के किसानों के लिए बड़ी खबर है। उन्हें गेहूँ के उचित दाम दिलाने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज दिल्ली में निर्यातकों के साथ बैठक की। इसमें केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल समेत कई लोग मौजूद रहे।
सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। Jay javan jay Kisan साथियों। दोस्तों, अभी कुछ समय पहले मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान और कृषि मंत्री जी के साथ में उनकी बैठक संपन्न हुई है और इस मीटिंग के अंतर्गत उन्होंने कुछ किसानों के हित में भी फैसले लिए हैं। इसमें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से कहीं ना कहीं किसानों को फ़ायदा होना निश्चित है। तो आइए समझते हैं आखिर क्या प्रक्रिया है, किस प्रकार किसानों को फ़ायदा होगा और क्या कहा है शिवराज सिंह चौहान जी ने।
प्रदेश का जो गेहूँ एक्सपोर्ट किया जाएगा उस पर हम मंडी टैक्स नहीं लेंगे, प्रतिपूर्ति उसकी हम एक्सपोर्ट करने वाली कंपनीज को, व्यापारियों को, उनको कर देंगे।
जिस प्रकार माननीय मुख्यमंत्री जी ने वीडियो में कहा है कि वो मंडियों में व्यापारी भाइयों के ऊपर से टैक्स हटाने की बात कही है। इसमें देखा जाए कि जब व्यापारी भाइयों के ऊपर से टैक्स हटेगा और निर्यात की मात्रा बढ़ेगी पूरी दुनिया में जब हमारे mp का गेहूँ जाएगा तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं वो रेट के ऊपर भी उसका असर पड़ना चाहिए। व्यापारी गणों को निर्यात करने में जो सारी समस्या आ रही थी उसको ऊपर भी ध्यान रखते हुए काफ़ी फैसले लिए गए हैं और मंडी टैक्स जो प्रमुख चीज़ है इससे किसानों को सीधा-सीधा फ़ायदा पहुँचने वाला है। और इसी के साथ-साथ निर्यात का आंकड़ा भी बढ़ा दिया गया है, निर्यात के काम को भी तेज़ी से कर दिया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अन्य देशों तक भारत का गेहूँ, mp का गेहूँ पहुँच सके। जानकारी के अनुसार इन 30 देशों में निर्यात करने का निर्णय किया गया है। यही आशा करते हैं कि राज्य सरकार, केंद्र सरकार किसानों के हित में अधिक से अधिक फैसले ले ताकि किसानों की आय दोगुनी हो सके, आय में वृद्धि हो सके। जय हिंद, Jay javan jay Kisan.